दोस्तों, कल मुझे एक कमेंट मिला था जो कि फ्रॉड लोन के ऊपर था। उसमें ऐसा बोला गया कि क्या फ्रॉड लोन वाले घर पे आ सकते हैं, बदतमीजी कर सकते हैं, या फिर ऐसा कुछ जो है इसमें लिखा हुआ था। और उसके सारे में मतलब उसमें जो है बहुत सारे कमेंट्स भी थे। दूसरे जो है सब्सक्राइबर्स वहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि हाँ कोई बोल रहा था हाँ आ सकता है, कोई बोल रहा था कुछ, मतलब जो भी है जिनको नॉलेज नहीं है वो वहाँ पे बोल रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है कि लोग जो है डर रहे हैं। तो आज इस वीडियो में आप लोगों को इसके ऊपर बताने वाला हूं कि फ्रॉड लोन एप्लीकेशन से अगर आप लोग लोन ले चुके हैं, क्या वो आपके घर पे आ सकता है या फिर नहीं। दोस्तों वीडियो पे बने रहिए, बिना स्किप किए पूरा देखिए, तभी आप लोगों को पता चलेगा। इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ, सही इन्फॉर्मेशन मिला मिलेगा आप लोगों को। अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब बटन को प्रेस नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सभी अपडेट्स आप लोगों को नोटिफिकेशन में मिल जाए। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, फ्रॉड लोन एप्लीकेशन जो है वो RBI से रजिस्टर्ड नहीं है। सबको, लगभग सबको जो है ये पता है। जो फ्रॉड लोन एप्लीकेशन है वो फ्रॉड क्यों बोलते हैं, हम लोग क्यों फ्रॉड उसको उनको बोलते हैं, क्योंकि वो सात दिन का लोन एप्लीकेशन है और सात दिन का लोन का टेन्योर देना RBI वहां पे परमिट नहीं करेगा। ये जो है खुद से मनमानी करते हैं, खुद से जो है अपना कंपनी चला रहे हैं, ठीक है, फ्रॉड करके। सात दिन का लोन देते हैं, ज़्यादा अमाउंट देता नहीं है, तीन हज़ार देता है, और उसमें क्या होता है, उससे भी जो है दो हज़ार आपको मिलता है, मतलब अप्रूव होता है तीन हज़ार, लेकिन मिलता है डेढ़ हज़ार, दो हज़ार आपको मिलेगा। अब वापस लेने के टाइम में वो अमाउंट चला जाएगा सात हज़ार, आठ हज़ार। अभी के टाइम में बहुत सारे लोगों के साथ ये भी हुआ है कि सात दिन के बाद फ़ोन तो नहीं आया, उसके बाद क्या हुआ, लोग बोल रहे भाई मेरे पास फ़ोन तो नहीं आया, अब क्या हुआ, क्या करेगा ये लोग, क्या ये सच में घर पे आ सकता है, क्या फ़ोन पे बिना कॉल करे घर पे आ जाएगा? लेकिन उनके साथ क्या हुआ, तीस दिन के बाद या फिर साठ दिन के बाद, दो महीने बाद जो है कॉल आया। कॉल आने के बाद जो तीन हज़ार का अमाउंट था वो चालीस हज़ार का ओवरड्यू बता रहे हैं और बोल रहे हैं सारा अमाउंट आपको एक ही में आपको देना होगा, नहीं तो आपके जो है कॉन्टैक्ट लिस्ट मेरे पास है, मैं वो वायरल कर दूंगा, आपका सारा जो है उनको सबको बता दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा। फोटो जो है आपका फोटो मॉर्फ करेगा, गंदा पिक्चर्स के साथ ऐड करेगा, गंदा गाली देगा, ये सब चीज़ें जो है ये लोग करते हैं। अब आप लोग ये सोचो कि जो बंदा जो है यहाँ पे इलीगल वे पे काम कर रहे हैं वो क्या मतलब लोगों के पास जा सकता है? आप लोग ये अपना खुद का थॉट मतलब बनाओ, मतलब सोचो, आप अपना दिमाग लगाओ। जो RBI से रजिस्टर्ड है वो आप लोगों को लोन प्रोवाइड कर रहा है, वहां से आप लोग अगर रिपेमेंट नहीं कर पाते हो कुछ हद तक जो है वो एजेंट्स हायर करते हैं। लेकिन आप लोग अगर ये सोचो कोई इलीगल वे में काम कर रहा है वो घर पे आ सकता है क्या, इतना खराब चीज़ करने के बाद सबके साथ जो है ये हुआ है, तो यहाँ पे सबको जो है गुस्सा भी है उन लोगों के ऊपर। अगर वो सामने दिख गया तो भाई वो बहुत ज़ोर से पीटेगा। सबके मन में ये है कि भाई एक बार मुझे दिख जाइए बंदा, मैं उसको मतलब कूट के वहाँ पे भर दूंगा, वहाँ पे मतलब वापस ही नहीं जान दूंगा। तो ये सब चीज़ें जो है आप लोगों के मन में आता है, क्यों आता है ये लोग, ये सब चीज़ें जो है उन लोगों के मन में भी है। भाई मैं अगर उनके घर पे चला गया या फिर उनके सामने चला गया, पब्लिक के सामने चला गया, तो भाई मैं जिंदा वापस नहीं जाऊंगा, ठीक है। क्योंकि चोरों के साथ क्या होता है आप लोगों को पता है, अगर कोई भी इंसान किसी के घर पे चोरी करने जाता है और किसी को मतलब वो भनक लग जाता है, पकड़ा जाता है, तो क्या करते हैं वो लोग, कूट कूट के वहीं पे खत्म कर देगा। तो ये सब चीज़ें जो है ये लोग करते हैं, ये चोरी कर रहे हैं सीधे सीधा मतलब सीधा तरीके से, ये आपको लोन नहीं दे रहा है, ये आपको चोरी मतलब चोरी कर रहा है आप लोगों के घर से, आप लोगों के बैंक अकाउंट से चोरी कर रहा है, ठीक है। अगर मानो कोई सही तरीके से लोन देता है तो वहाँ पे पेनल्टी लगा रहा है, चलो कोई बात नहीं, पेनल्टी लगा रहा है, लेकिन कोई भी इस तरीके से गंदा पिक्चर्स को ऐड करके आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट को नहीं भेजेगा या फिर धमकी नहीं देगा आपको।
ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़, अगर मानो कि एनबीएफसी में अगर आप लोग लोन लेते हो, वहाँ पे अगर आप लोन का सही समय से चुका देते हो तो वहाँ पे आप लोग जब तक आप अप्लाई नहीं करोगे वो लोग आपके अकाउंट पे पैसा डालेगा नहीं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फर्जी लोन एप्लीकेशन क्या करेगा, अगर आप लोग पैसा एक बार पेमेंट कर देते हो तो आपके खाते में फिर से वो लोग डाल देगा पैसा, फिर से आपको हैरेसमेंट करना चालू कर देगा। अब ये क्यों कर रहा है? क्योंकि उन लोगों को पता है बंदा ये जो है, ये बंदा जो है ये पैसा मुझे दे रहा है, अब मैं इसको डराऊं या फिर धमकाऊं, ये भाई मुझे पैसा देने वाला ऐसा ही है, तो भाई पैसा डाल दो ना इसके अकाउंट पे। इसीलिए सभी को मैं यही WARNING दे रहा हूँ, आप लोग अगर फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन ले चुके हैं, आपको एक भी पैसा वापस नहीं करना है, गलती से भी नहीं, नहीं तो आप लोग बहुत बुरी तरीके से फंस जाओगे। बहुत सारे वीडियोस में भी मैंने ये बताया, तो आप लोगों को ये ध्यान में रखना है। फर्जी लोन एप्लीकेशन से अगर आप लोन ले चुके हैं, कोई भी बंदा आपके घर पे नहीं आएगा। एनबीएफसी अगर आप लोग पैसा लिए हो तो कुछ हद तक जो है कंपनीज घर पे एजेंट भेजता है, लेकिन सबके घर पे नहीं भेजता है। प्रॉपर एड्रेस होता है या फिर उनके ऑफिस के सामने होता है, जो कि रिकवर करना पॉसिबल होगा, तो उन लोगों के घर पे वो भेजते हैं। लेकिन क्या होता है कि अगर मानो किसी के घर पे एजेंट भेज दिया, एजेंट भेजने के ऊपर भी खर्चा होता है, उनका ट्रैवल अलाउंस, उनका जो है खाना पीने का खर्चा। तो ये जो होता है, ये अगर किसी भी घर पे भेज देगा, अगर देखा कि वहाँ से मैं जो है पेमेंट वापस ही नहीं ले पाया, तो भाई मेरा जाना तो पूरा टोटली लॉस हो गया ना। इसीलिए सबके घर पे नहीं भेजता है, वो देख के चुन चुन के जो है वो लोग घर पे भेजते हैं, सबके घर पे एजेंट नहीं जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन मिला होगा। वीडियो में अगर सही इन्फॉर्मेशन मिला है तो आप लोग एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब करना ना भूले चैनल को अगर आप लोग नए हो। अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियोस देख रहे हो, वीडियोस देखने के बाद लाइक कर रहे हो लेकिन मतलब सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, तो उन सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि सब्सक्राइब बटन प्रेस कर दीजिए, ताकि मैं इस चैनल पर लोन रिगार्डिंग हर एक इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, तो आप लोगों को जो है बहुत जो है हेल्पफुल होगा। इन्फॉर्मेशन ही शेयर करता हूँ, आप लोग जाके मेरे चैनल पर देख सकते हो। दोस्तों तब तक के लिए चलते हैं, टाटा बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।